साथियों नमस्कार। साथियों, हमारे देश में इस वक्त सबसे ज़्यादा वायरल जो खबर हो रही है वो नाम को लेकर के हो रही है। यूपी गवर्नमेंट ने अभी एक फैसला दिया था, yogi adityanath जी ने, कि यूपी में जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, ढाबे वाले हैं, रेस्टोरेंट वाले हैं, उन सभी को कंपलसरी है कि अपना नाम बाहर डिस्प्ले करें। उनके रेस्टोरेंट में, ढाबे में जो भी लोग काम कर रहे हैं उनका नाम डिस्प्ले करें, जिससे कि कांवड़िए जो kanwar yatra चला रहे हैं, यूपी से उत्तराखंड लेकर के जाते हैं, उनको किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना रहे और किसी तरह का उनको कोई असुविधा ना हो। ये मामला उठा क्यों? ये मामला इसलिए उठा था क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मुजफ्फरनगर के पास जहां कांवड़िए रुक करके खाना खा रहे थे, चूंकि लंबा रास्ता ये पैदल तय करते हैं इसलिए एक जगह रुक करके खाना खा रहे थे, वहां इन्होंने ये पाया कि वो जो ढाबे वाला है खाने में थूक करके खाना दे रहा था। अब उसका क्या इंटेंशन था, क्या उसको सिखाया गया, क्या पढ़ाया गया, कैसे ब्रेन वॉशिंग करी गई पता नहीं, लेकिन वो थूक करके दे रहा था। इस बात पर बवाल हुआ, तस्वीरें वायरल हो गईं और इस तरह की तस्वीरें और वायरल हुई जहां पर देखा गया कि यूपी के एक ढाबे वाले ने एक बहुत बड़े पतीले में, जिसमें शायद खाना रखा था, I think रसगुल्ले थे, उसमें टॉयलेट कर रहा था, वही खाना लोगों को बांट रहा था। और बाद में ये पाया गया कि जितने भी ये ढाबे वाले हैं जो इस तरह के काम कर रहे हैं, इनका वास्तविक नाम कुछ और है और दुकान का नाम कुछ और है। जब दुकान का नाम पढ़ते हैं तो लिखा आता है कि शिवा ढाबा, और जब स्कैन करते हैं तो पता चला वो शिवा नहीं सलीम है। ये नाम छुपा करके इस तरह के जो काम किए जा रहे हैं, इसके पीछे जाहिर सी बात है कोई ना कोई इनकी मंशा है। और ये मंशा क्या है, जग जाहिर है। जब से चुनाव खत्म हुए हैं अलग अलग तरह के बयान आ रहे हैं, आपको पता है। अरशद मदनी कह रहे हैं कि हमने बीजेपी से बदला ले लिया, एक जना खुलेआम कन्वर्जन की बात कर रहा है टीएमसी का लीडर, एक टीएमसी का लीडर जो इस तरह से सजा दे रहा है कि वो तो कह रहा है यहाँ पर यही शासन चलेगा। तब से एक अलग लेवल का इनमें एक्साइटमेंट है और एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश है कि हम हम हैं। उसी नैरेटिव को ध्वस्त करते हुए योगी जी ने साफ-साफ निर्देश दे दिए कि भाई देखो, कांवड़ियों में किसी तरह का कोई भ्रम ना रहे, उनको किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो, इसलिए ये सभी को जरूरी है, चाहे आप हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई मजहब हो, इससे कोई मतलब नहीं है, सभी को अपने नाम बाहर डिस्प्ले करने हैं। अब इस बात को लेकर के पूरे देश में बवाल हो गया कि आपने ऐसे कैसे बोल दिया और मुजफ्फरनगर के आसपास के लोगों को आप क्यों परेशान कर रहे हैं, आप उस जगह के क्षेत्र को प्रभावित करना चाहते हो क्योंकि आप वहां सीटें हार गए हैं और आप वहां के मुसलमानों को परेशान करना चाहते हैं। तो योगी जी को लगा कि शायद लोग इस चीज़ से खुश नहीं हैं और योगी जी की पार्टी में ही इस चीज़ का विरोध होने लगा था। म-, मुख्तार अब्बास नकवी भी इस बात को बोल रहे थे तथा कई लोगों ने इस बात को बोला कि भाई आ, आप इस तरह का फरमान क्यों जारी कर रहे हैं। तो योगी जी ने फरमान वापस ले लिया जो मुजफ्फरनगर के आसपास के क्षेत्रों के लिए जारी किया था। फिर अगले दिन योगी जी ने नया फरमान जारी किया कि ये मुजफ्फरनगर नहीं पूरे यूपी में लागू होता है, कर लो जो कर लोगे, मैं अपने कांवड़ियों के साथ खड़ा हुआ हूं। इस बात से तो और ज्यादा बवाल हो गया। अब बवाल कुछ इस प्रकार का हुआ कि उसमें केवल पॉलिटिशियन शामिल हुए ऐसा नहीं है, इसमें बड़ी-बड़ी हस्तियां, चाहे फिल्म स्टार हो, चाहे नेता हो, चाहे कोई भी हो, हर कोई आके कूद गया है। और इसमें अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से प्रतिक्रिया दे रहे हैं। प्रतिक्रिया देने में सबसे पहले जो एक बड़ा नाम सामने आया था वो आया था sonu sood का। sonu sood का कहना था कि भाई तो क्या हो गया, आप ह्यूमैनिटी देखिए, एक जमाना था शबरी के झूठे बेर भी राम ने खाए थे, एक जमाना था जब राम खुशी खुशी उनको स्वीकार कर रहे थे, और आप लोग इस तरीके से नफरत कर रहे हैं। अब इन जनाब से पूछिए, हालाँकि इस चीज का विरोध बहुत हुआ है, लेकिन इन जनाब से पूछिए, क्या शबरी बेरों को बेच रही थी? क्या शबरी ने अपना नाम छुपाया था? क्या शबरी की मंशा ये थी कि भाई धोखे से खिलाने हैं? वो जो कुछ था खुलेआम था। और यहाँ पर जो जितने भी काम कर रहे हैं ये छुप के कर रहे हैं, किसी भावना के तहत कर रहे हैं, इनकी इंटेंशन खराब है। आपको जो ह्यूमैनिटी दिख रही है ना, वो आपको इसलिए दिख रही है क्योंकि आपकी बहन ने कुछ दिन पहले कांग्रेस से चुनाव लड़ा था जो कि हार गई, और शायद आपको देख के भी लगता है कि आप भविष्य में चुनाव लड़ने के मूड में हैं। वो आपकी पर्सनल लाइफ है, हम उसमें कुछ नहीं कह सकते। थोड़ी देर बाद जब इनको पता चला कि इनके बयान पर बवाल हो गया है तो इन्होंने ट्वीट डिलीट कर दिया। फिर नया ट्वीट किया इन्होंने कि देखिए मेरा मतलब ये नहीं था, मेरा मतलब वो नहीं था, जो लोग इस तरह के काम कर रहे हैं वो तो उनकी सोच ही खराब है, उनका चरित्र ही खराब है। अब इन्होंने जब ये बात बोल दी तो और बवाल हो गया, क्योंकि जो ये काम कर रहे हैं वो बुरा मान गए कि आप हमारे चरित्र पर सवाल उठा रहे हैं, तो ये तो फंस गए। उसके बाद कंगना रनौत ने भी प्रतिक्रिया दी कि भाई अगर ऐसा ही है तो आप हर मामले में ऐसा क्यों नहीं बोलते, हलाल के बारे में आपका क्या कहना है, तथा अन्य बात है, उस पर हम अभी आएँगे। बहरहाल ये तो हो गई सेलिब्रिटीज की बात। अब बात ये आती है कि पॉलिटिशियंस क्या कह रहे हैं। बीजेपी की पार्टी में ही अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बातें कही हैं, बात सही है। जो एनडीए के घटक दल हैं वो भी नहीं समझ पा रहे हैं कि हम क्या बयान दें क्या ना दें। जी हाँ, एनडीए के घटक दल में एक आते हैं jayant chaudhary, जो रालोद के नेता हैं और यूपी में वेस्ट यूपी से उनकी पार्टी चुनाव लड़ती है और जाट वोटों में काफी जो है प्रचलित है। अब उनको ये लग रहा है कि अभी तो हम एनडीए में हैं, बीजेपी के साथ हैं, तो ठीक है, कल को मान लो बीजेपी से अलग हो गए और हमें चुनाव लड़ना पड़ा तो मुस्लिम वोट बैंक भी कोई चीज़ होती है। बीजेपी को तो मुस्लिम वोट दे नहीं रहा ना, बीजेपी को अब चाहिए। योगी जी ने क्लियर कर दिया कि तुम हमें वोट नहीं दोगे, हम तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर रहे और हम ऐसे ही चलेंगे जैसे चल रहे हैं। modi जी की जो पॉलिसी है, सबका साथ सबका विकास सबका ये सबका वो, इस चीज़ से अब लोग तंग आ चुके हैं। इस देश का युवा, इस देश का जो जागरूक नागरिक है वो नहीं चाहता कि आप ये नारा लगाएँ, क्योंकि आप जो सबका साथ सबका विकास कर रहे थे, रामपुर में पांच सौ बावन घर दिए आपने मजहबी लोगों को, उनमें से एक इंसान ने आपको आकर के वोट नहीं दिया। उनके लिए मैटर ही नहीं करता भैया डेवलपमेंट। आप उनको घर देते रहे, नल देते रहे, शौचालय देते रहे, गैस देते रहे, सब देते रहे, ट्रिपल तलाक उनके लिए हटा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन वो फिर भी उसी मानसिकता से ग्रसित हैं जो उनको सिखाया पढ़ाया जा रहा है, उनके दिमाग में ठूंसा जा रहा है। पूरी दुनिया का जो हिसाब किताब है वो बदल रहा है, लेकिन यहाँ के आज भी उसी मानसिकता में पड़े रहना चाहते हैं जिस मानसिकता में वो तीन सौ साल से पड़े हुए हैं। तो वो आपको, आपके डेवलपमेंट से उन्हें कोई लेना देना नहीं है modi जी। आप ये सबका साथ सबका विकास छोड़िए, उनका क्लियर कट है कि हमें आपको वोट नहीं देना, चाहे आप कुछ भी कर दो। तो जब उनका क्लियर कट है तो आप भी क्लियर कट हो जाइए।
और शायद इस चीज की पहल modi जी नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको गुड बॉय की इमेज बना के रखनी है। इस चीज की पहल कर दी है yogi adityanath ने। और yogi adityanath के इस फैसले के बाद बवाल तो हुआ, बीजेपी तो है ही, और उसके अलावा जो बीजेपी के घटक दल हैं उनमें भी इस बात का बड़ा विरोध है। और उसी क्रम में मैं बात कर रहा था jayant chaudhary की। jayant chaudhary का कहना यह है कि भाई देखिए, ये जो फैसला है इसके बारे में ठीक से सोचा नहीं गया है, ये फैसला ले लिया गया है जल्दबाजी में, ऐसा इनका कुछ कहना है। अब jayant chaudhary जी से या sonu sood से या चिराग पासवान से या नकवी जी से या कांग्रेस से हम एक सवाल पूछना चाहते हैं, और आप दर्शक लोग भी देखें, ये लोग आज विरोध कर रहे हैं इस फैसले का। सही बात तो ये है कि योगी जी ने कोई नया फैसला नहीं लिया, ये ये फैसला कानूनी रूप से उपलब्ध है। हमारे देश में कुछ एक्ट बनाए गए हैं जो बीजेपी या yogi adityanath ने नहीं बनाए हैं, वो कांग्रेस नहीं बनाए हैं, कांग्रेस की यूपीए सरकार ने बनाए हैं। 2006 में एक एक्ट आया था, फूड सेफ्टी एक्ट। इस एक्ट के जरिए ये बाध्यकारी है, ये कंपलसरी है कि जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, ढाबे वाले हैं, रेस्टोरेंट वाले हैं, जितने भी फूड वाले चेन्स वाले हैं, उन सबको ये जरूरी है कि अपना सर्टिफिकेट बाहर दुकान के लगा के रखें। तो इसमें योगी ने नया क्या कर दिया, वही कानून तो लागू करवा रहे हैं। उसके साथ ही एक और नियम आया था, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। वो भी कहता है कि ये कंज्यूमर का राइट है, कंज्यूमर को, ग्राहक को पता होना चाहिए मैं किस दुकान से खरीद रहा हूं, इस दुकान का ओनर कौन है, ये दुकान कब बनी, क्या है क्या नहीं है, जिससे कल को इस दुकान पर मुझे केस करना हो किसी फ्रॉडबाजी का, किसी बेकार क्वालिटी की चीज का, तो कम से कम मुझे पता तो हो कि केस करना किस पे है। तो ये भी ये एक्ट कहता है। और एक एक्ट और है, शॉप एंड एस्टैब्लिशमेंट एक्ट, ये भी कहता है कि जब आप अपनी शॉप लगा रहे हैं, एस्टैब्लिश कर रहे हैं, तो ये ज़रूरी है कि आप अपनी शॉप की पूरी जानकारी ऐसी जगह पर लगा के डिस्प्ले करें कि हर किसी को दिखाई दे। अब योगी जी ने नया क्या कर दिया, jayant chaudhary इस पर क्या जवाब देंगे, और चिराग पासवान क्या कहना चाहते हैं, कांग्रेस क्या कहना चाहती है, और दर्शक जो भ्रमित हो रहे हैं वो क्या कहना चाहते हैं, इस पर अब कोई कुछ नहीं बोलेगा। ये संविधान बचाना चाहते थे ना, इनको देश में लोकतंत्र बचाना था, तो, तो लोकतंत्र के नियम हैं जो योगी जी ने लागू करे हैं। आपको क्या दिक्कत है इसको लागू करवाने में? और सबसे बड़ी बात तो यह है कि, कि muslims में भी एक बड़ा पॉपुलेशन है जिसको कोई दिक्कत नहीं है। वो कह रहे हैं साहब हम अपनी दुकान के आगे लगा लेंगे नाम और फोटो, क्या दिक्कत है हमें, हमसे ग्राहक पहले भी खरीदते थे, आज भी खरीदेंगे। और ऐसा नहीं कि हर मुसलमान ऐसा करता है, इस देश में कई मुसलमान अच्छे भी हैं, दुकानदार भी अच्छे हैं, तो वो लोग आज भी जो है इस चीज़ के लिए तैयार हैं। hindu को बिल्कुल दिक्कत नहीं है, वो तो खुलेआम लगाने को तैयार है। एक सेक्शन है जिसे दिक्कत है, और विशेष तौर पे उस मीडिया जगत को दिक्कत है जो मीडिया जगत दिनों रात शहजादे को पीएम बनाने की पूरी कोशिश करने में लगा हुआ है।
चलिए, ये तो हो गई बड़ी बासी सी बात, तीन चार दिन से चल रही है, सबको पता ही होगी, इसमें मैंने नया क्या बता दिया। नई जो बात है वो मैं आपको बताता हूं कि ये जो मामला है अब धीरे धीरे पूरे देश में फैल रहा है। उज्जैन के मेयर ने बोल दिया है कि जो जो लोग mahakal के दर्शन करने आते हैं, अब इस कैंपस के आसपास भी उज्जैन में, यानी कि जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, दुकानदार हैं, शॉपकीपर्स हैं, रेस्टोरेंट वाले हैं, उन सबको ये कंपलसरी है कि अपना नाम डिस्प्ले करिए। जी, उज्जैन में फैसला ले लिया गया है। यही फैसला काशी में लिया गया है कि kashi corridor में जितने भी इस तरह की दुकानें हैं जहां पर लोग खाना खाने आते हैं, सभी को ये जरूरी है कि वो name display करें। और ये फैसला बोध गया, बिहार में बोध गया के आसपास जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं उन्होंने खुद फैसला ले लिया है कि हम अपना name display करेंगे। मतलब अब ये आग पूरे देश में फैल रही है कि हाँ, हमें नियम कायदे कानून से चलना चाहिए। ये बात लोगों में फैल रही है और लोगों को नियम से चलना भी चाहिए, किसी को दिक्कत भी नहीं है। दिक्कत उन लोगों को हो रही है जो अपना नैरेटिव, अपना, अपना एक तरीके से प्रोपेगेंडा चलाना चाहते हैं। जी, उन लोगों को हो रही है जिन्हें कहीं से विशेष पैसा मिलता है इसी बात का कि उन्हें इस तरीके का प्रोपेगेंडा चलाना है। आपने देखा होगा ajit anjum, ravish kumar जानबूझ के इस तरह के वीडियो बना रहे हैं, गली गली में जाकर के बना रहे हैं, मुजफ्फरनगर में जाकर के वीडियो बना रहे हैं, जिससे भी दुकानदार से ये उगलवाया जा सके कि आपके साथ गलत हुआ है, आपके साथ गलत हुआ है। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि ये लोग भाईचारे का उदे-, उदाहरण दे रहे हैं कि सबके लिए समान होना चाहिए, भाईचारा बना रहना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो भैया मिस्टर भेदभाव, ये बताइए कि जब ये वोट देने गए थे अभी, जितने मजहबी लोग हैं, उस समय इनको डेवलपमेंट भाईचारा नहीं दिखाई दे रहा था? उस समय तो इनको बदला लेना था। और चलिए मान ली आपकी बात, भाईचारा निभाना चाहिए, मान ली आपकी बात, भाईचारा तब कहां जाता है जब आप इस तरह की चीजें लिखते हैं। मंदिर में तो कोई भी अलाउ है, लेकिन आपकी मस्जिद में गैर मुस्लिम नहीं आ सकता, यहां पर भेदभाव क्यों? चलिए इसके आगे चलते हैं। ये जो हलाल सर्टिफिकेट है, इसके बारे में कोई क्यों नहीं कुछ बोलता? हलाल सर्टिफिकेट आपको पता है, आप कई सारे उत्पाद खरीदने जाएंगे, कई प्रोडक्ट खरीदने जाएंगे तो उस पर सर्टिफिकेशन लगा रहता है, इस तरीके के इस पर लेबल लगा रहता है। और कोई भी प्रोडक्ट पे आप देख सकते हैं, आपके घर में भी कोई ना कोई प्रोडक्ट होगा जिस पे हलाल सर्टिफिकेट लगा होगा, इस तरह का एक बिल्ला लगा होगा। ये बिल्ला इस बात का प्रमाण है कि इसको एक मजहबी चेन के द्वारा निकाला गया है। इसको बनाने वाला, इसको आगे चेन में पहुंचाने वाला, बेचने वाला, इस पूरे में मजहबी लोगों का एक तरीके से बैकिंग है। ये इस बात का प्रमाण होता है। हालांकि बड़ी किताब में हलाल का प्रयोग किया गया था केवल मीट के लिए, क्योंकि मीट उत्पाद आप बेच रहे हो, मीट उत्पाद आप आ, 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 लोगों में बांट रहे हो, तब हलाल सर्टिफिकेट का यूज करना है या इस चिन्ह का यूज करना है। लेकिन इस चीज को प्रोपेगेंडा बनाने के लिए, कौमी एकता को बढ़ाने के लिए, मजहबीपन बढ़ाने के लिए इन्होंने इस चिन्ह को, इस सर्टिफिकेशन को लगभग हर प्रोडक्ट पे लगाना स्टार्ट कर दिया गया है, जिससे कि जो मजहबी आदमी खरीदने जाए उसे इस बात की एश्योरेंस हो जाए कि ये जो प्रोडक्ट बन के आया है मेरे ही किसी कौमी भाई ने बना के भेजा है। तब भाईचारा नहीं दिखाई देता। और इसी हलाल सर्टिफिकेशन के बारे में अगर हम बात कर दें, या यूपी में एक बार बात करी गई थी तो आपने उस पर भी बवाल कर दिया था।
हलाल सर्टिफिकेशन क्या कोई सरकारी एजेंसी देती है? नहीं तो। हलाल सर्टिफिकेशन क्या संवैधानिक है? नहीं तो। बस आप अपनी प्राइवेट एजेंसी के ज़रिए इसको चला रहे हैं। अपना प्रोपेगेंडा चलाने के लिए, इसके ज़रिए पैसा इकट्ठा करने के लिए और इसके ज़रिए अपने उस इंटेंशन को, अपनी उस बात को लोगों में पहुँचाने के लिए जिस मकसद के लिए आप जी रहे हैं इस देश में, क्योंकि डेवलपमेंट तो आपका उद्देश्य है ही नहीं, वो दिख गया। लेकिन हलाल के बारे में आप बोलेंगे नहीं, क्योंकि आपको पता है इससे आपका नैरेटिव सेट नहीं होता। बहरहाल, मुझे इससे ज़्यादा मतलब नहीं है। कहना सिर्फ़ इतना है कि हमारे देश में अब ये चेतना जाग गई है, ये ये बात बड़ी क्लियर हो गई है कि जो मजहबी लोग हैं, इनको डेवलपमेंट नहीं चाहिए। इनको अपना एक माइंडसेट चलाना है वही। तो जो सामने वाली पार्टी है, वो भी समझ गई है कि अब हमें भी इनके स्टेटमेंट का काउंटर करना है। और जब ये डिस्प्ले वाली बात आएगी, अब देखो ये बात केवल मुजफ्फरनगर में कही गई, बवाल किया, फिर पूरे यूपी में कर दिया गया, लो कर लो, क्या कर लोगे। इससे योगी जी की पूरे देश में वाहवाही हो रही है। modi जी को लोग अब उतना ज़्यादा प्रेफर नहीं कर रहे हैं, लोग लोग कह रहे हैं योगी जी को ले आओ केंद्र में, सब ठीक कर देंगे एक महीने में। modi जी तो गुड बॉय की इमेज बनाने में लगे हुए हैं। तो योगी जी की वाहवाही हो रही है और योगी जी का जो वोट बैंक है वो उनके पास फिर से उसी अच्छे तरीके से आ रहा है जैसे पहले था। उनके पहले भी था, कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जो बीजेपी कमज़ोर हो गई थी यूपी में वो अब इंटैक्ट फिर से हो रही है। और ये चीज़ अब बाकी बीजेपी शासित प्रदेशों को भी करनी पड़ जाएगी, क्योंकि उनको भी पता है कि उनको कोर वोटर सेट करना है। बीजेपी की गलती क्या थी इस बार हारने की? यही तो थी कि उन्होंने उस वोटर को टारगेट किया जो कभी उन्हें वोट देने वाला था ही नहीं। इस चक्कर में इनका जो कोर वोटर था वो भी जो इनसे दूर हो गया। अब इस तरह की जो चीजें लेकर के आ रहे हैं उज्जैन में, बिहार में, वाराणसी में, यूपी के पूरे बाकी जिलों में, इस योजना से वो कोर वोटर दोबारा अट्रैक्ट हो रहा है। और धीरे धीरे आप देखना ये राजस्थान में भी आएगा, ये गुजरात में भी आएगा, हो सका तो महाराष्ट्र में भी आएगा। और जैसे ये आएगा तब दुकानदारों के नाम देखने लगेंगे, तो उस नाम में कहीं ना कहीं एक चेतना लोगों में शायद जाग सकती है कि हमें इस चीज़ का बॉयकॉट करना है। और आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान का भारत ने बॉयकॉट करना स्टार्ट किया, ना पाकिस्तान से हम संबंध रखेंगे, ना वहाँ क्रिकेट खेलने जाएँगे, ना वहाँ का कोई सिंगर यहाँ के पैसे कमाएगा, ना हम जो है किसी को बॉलीवुड में काम करने देंगे, ना यहाँ पर शो होने देंगे। पाकिस्तान की जो एक इकोनॉमी चलती थी भारत की वजह से पूरी तरह से तोड़ के रख दी, एक तरीके से बॉयकॉट कर दिया था भारत ने। और उसके बाद पाकिस्तान का क्या हश्र हुआ है आपको भी पता है, हमको भी पता है। तो इन्होंने जो अपना एक इंटेंट दिखाया है ना 2024 के चुनाव में, इस इंटेंट के बाद कहीं ऐसा ना हो, शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि एक चेतना अब जाग गई है देश में कि एक तरफ से बॉयकॉट चल जाए। और बॉयकॉट अगर अर्थव्यवस्था में हो जाएगा, इकोनॉमी में हो जाएगा, तो कितना बड़ा डेंट पड़ेगा इसकी आप कल्पना कर सकते हैं। बाकी आगे कोई जानकारी होगी तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।